तो इस पार्ट में हम देखने जा रहे हैं कि इस सब चीज़ हो गया हमारा रिगिंग एंड ऑल। अभी हमारा एक सीन क्रिएट करना होता है। तो सीन क्रिएट करने में जो मैं वॉल्यूमेट्रिक इन्वायरमेंट बनाऊंगा और उसका हम देखेंगे। यहाँ पे सबसे पहले एक कलेक्शन बना लेते हैं, बाकी इन्वायरमेंट मॉडलिंग भी अभी हमें रिक्वायरमेंट होगी। तो मैंने इसे रिनेम कर दिया सीन मॉडल करके, ताकि मेरा ये सारा इस कलेक्शन के अंदर रहे। और अगेन मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो ये एक मेजरमेंट के लिए मैंने ये वेल का जो ये बना है, लाइक उसका वेल नहीं Dolphin, उसका मैं मॉडल के हिसाब से एक लैंड्स बनाऊंगा जो अंडर वाटर लैंड्स होगा। तो उसके लिए चलो हम एक प्लगइन्स यहाँ पे एक्टिवेट कर लेते हैं। एडिट में जाएंगे, प्रीफ्रेंसेस में जो ऑलरेडी है आपका लैंडस्केप करके यहाँ पे मिलता है आपका एन टी लैंडस्केप मेश। तो आप इसको एक बार इनेबल करके सेव प्रीफ्रेंसेस करके इसके क्लोज कर दो। देन आप यहाँ से स्टार्ट करो लैंडस्केप। जैसे आप यहाँ पे ओके करते हो, क्रिएट करते हो, तो आप देखोगे यहाँ पे एक नीचे में आपको एक बहुत बड़ा सेटिंग्स मिलेगा। इसमें बहुत अलग अलग वेराइटीज रहेगा। इसमें से मैं लूँगा लार्ज टेरियन करके, ओके, जो आप इसको आप स्केल करके और बिगेस्ट बना सकते हो एरिया। और इसके कुछ सेटिंग्स होती है बेसिक, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे। तो बेसिक सेटिंग्स जो भी आप रिक्वायरमेंट है, कैसा इसका लाइन्स होगा, वो सारा चीज़ आप इसमें ये कर लो, आप प्रोवाइड कर लो ऐसे वैल्यू के हिसाब से। और एक चीज़ ध्यान रखें, जब तक आप वैल्यू चेंज कर रहे हो तो इसमें कोई इंटर प्रेस मत करना, और बस आप सेटिंग कर लो, उसके बाद आप फाइनल इंटर प्रेस करोगे तो इम्प्लीमेंट हो जाएगा, क्योंकि ये मेनू डिसअपियर हो जाता है। तो हम पहले ही प्रीवियस देख लेंगे कि कैसा हमें सेटिंग और कैसा इसका लाइन्स होगा, इसका जो सरफेस होंगे उसके हिसाब से मैं कुछ सेटिंग कर लिया यहाँ पे, size and all, okay. And अलग अलग प्रीसेट्स भी है इसमें, आप यूज कर सकते हो। तो इस प्रकार से मैंने जो भी यूज़ किया, और बाकी हम इसको स्केल करके बड़ा कर सकते हैं। तो डायरेक्टली आप इसको स्केल कर सकते हो। तो आप जैसे पहले मैंने इसको प्लेस कर लिया और देन स्केल किया, कुछ समझ लो प्लस स्केल में रखते हैं हम। जैसे यहाँ पे हम रख सकते हैं कि इसको मैंने ट्वेल्व रखा फाइनली स्केल। दैट मीन्स कि बहुत ही लार्ज हो जाता हमारा एक ख़ास एरिया बनाने के लिए, एक जस्ट सीन के लिए। तो यहाँ पे हम फिर से लैंडस्केप पे जाते हैं और और भी देखते हैं अलग अलग, जैसे रॉक्स मैंने लेता हूँ, अलग अलग रॉक्स मिलेगा आपको, जैसे आप देख सकते हो। तो जैसे रियलिस्टिक फील के लिए हमने कुछ रॉक्स को भी कलेक्ट किया यहाँ से। उसी मेन्यू में लैंडस्केप में जाएंगे, लैंडस्केप में जो अभी हमने इनेबल किया था प्लगइन से। देन बहुत सारे वेराइटी इसमें अलग अलग आप बार बार लोगे, इसमें चेंज करोगे कितना आपको पीसेस चाहिए, एंड अलग अलग आपको यहाँ पे सेटिंग्स मिलेंगे प्रीसेट्स का। तो आप देख लो कैसा अंडर वाटर होना चाहिए कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, कुछ सीन आप रेफरेंस में देख सकते हो। तो जैसे भी मैंने रेफरेंस लिया और देखा उसके हिसाब से मैं कोशिश कर रहा हूँ, आप इसको अपने हिसाब से करना। और सीन आपका छोटा बड़ा हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग आपका कुछ स्केल वैल्यू में भी चेंजेस मिलेंगे आपको। तो इस प्रकार से मैंने बहुत सारा इसमें सेटिंग करके और बहुत ही वैरायटी ऑफ लाइक यहाँ से स्टोन्स को हम कलेक्ट करके और उसी को थोड़ा सा स्केल रीस्केल करके और प्रॉपर वे में मैं इसको सेट कर रहा हूँ। थोड़ा सा मैं फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रहा हूँ। ओके, तो आप पूरा एक इन्वायरमेंट का एक जस्ट एलिमेंट्स होते हैं, जैसे ये सब हम बना लेते हैं लैंड्स के लिए जो अंडर वाटर होगा। तो ऐसे हम सेटिंग करने के बाद अब इसमें नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है कि और भी हम इसमें कुछ इंक्लूड करें, जैसे ग्रासेस वगैरह, और इसमें Material भी हम यूज़ करेंगे। तो देखोगे कुछ Material मैंने यूज़ किया है, बट मैं कुछ Material आपको यूज़ करके बताता हूँ। जैसे ये Material मैंने यूज़ किया है और ये ब्लेंडर किट जो प्लगइन्स होता है, इसका मैंने पहले भी एक वीडियो बना रखा है, इसका एक आप इन्फॉर्मेशन बेसिक के लिए तो पुराना आर्काइव में जाके आपको मिल सकता है। ओके, तो यहाँ से आप देखोगे बहुत सारे यहाँ पे Material एंड ऑब्जेक्ट्स जो आपको मॉडल कुछ फ्री एंड परचेज का यहाँ पे लिस्ट मिलेंगे। तो मैं इसमें कोस्टल रॉक करके मैं यहाँ पे सर्च करूँगा, जो पहले से मैंने यूज़ किया था। कोस्टल रॉक देखोगे यहीं से मैंने यूज़ किया है, जो हमें यहाँ पे मिल रहा है कोस्टल रॉक। और ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड, इसको डबल क्लिक करोगे तो आप उस ऑब्जेक्ट के ऊपर आप देखोगे कि इम्प्लीमेंट हो जाता है, लाइक वो अप्लाई हो जाता है। तो इस प्रकार से सभी स्टोन्स को हम पहले एक एक करके अरेंज करने के बाद अलग अलग, जैसे प्रोसीजरल कोरल ये मैं चूज कर रहा हूँ, एक दूसरा जो अंडर वाटर होगा तो वो भी मैं यहाँ पे यूज करूँगा। प्रोसीजरल कोरल यहाँ पे हम देखेंगे, ओनली कोरल करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे कुछ बहुत सारा कोरल के नाम से है जिसमें हम यूज कर सकते हैं। और प्रोसीजरल कोरल रॉक जो आप देख सकते हो अभी फाइनली, इसे भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे देखोगे वेराइटी ऑफ Materials है जो ऑलरेडी बिल्डेड है, बाकी सेलेक्ट करके जो लास्ट Material होगा उसको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल एल प्रेस करेंगे और उसे Material लिंक करेंगे। जैसे आप सिलेक्शन कर लो जिसमें Material नहीं है और लास्ट Material वाले को सेलेक्ट करके कंट्रोल एल करके लिंक Material करोगे तो आप देखोगे कि वो Material उसके ऊपर अप्लाई हो जाते हैं। तो पहले भी मैंने बेसिक ट्यूटोरियल इस पर बनाया, ये मिड लेवल का ट्यूटोरियल है और बिगनर के हिसाब से नहीं है, तो अब इसीलिए मैं थोड़ा सा स्पीड में रखा है, आप इससे अंदाज़ा से सीख सकते हो अच्छे से। ओके, तो इस प्रकार से मैंने जो भी स्टोन्स वगैरह लगाया है, अब फाइनली मैं इसको और अच्छे से प्लेस कर दूंगा जहाँ जहाँ रिक्वायरमेंट के हिसाब से। एंड थोड़ा सा आपको सीन सेटअप में थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट होता है और अच्छे से आप अलग-अलग सीन के हिसाब से आप कर सकते हो। मैं एक प्रोजेक्ट के हिसाब से मैं ये बना रहा था एक सीन, तो मैं उसी का कोई शॉर्ट आपको एक ट्यूटोरियल के रूप में दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे मैं बीच Material एक यहाँ पे टाइप करता हूँ, जैसे लैंड्स एरियल बीच करके आपको मिलेगा, जो लैंड्स वाला जो हमने लिया था टेरेन, उस पर मैं इसको सेलेक्ट करके डबल क्लिक करके अप्लाई कर दिया। तो आप देखोगे इसमें आपको अंडर वाटर जैसे लैंड्स होते हैं जहाँ पे ऐसे सैंड्स का ऐसे वेव बना हुआ होता है, वैसे आपको दिखेगा थोड़ा सा एक वेरिएशन। और चलिए आप ऑब्जेक्ट के लिए और भी अलग-अलग आप Material इसमें यूज करने के लिए कर सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो सी प्लांट्स करके आप यहाँ से भी कुछ प्लांट्स ले सकते हो, लेकिन वैसे सच प्लांट्स यहाँ पे नहीं मिलता है। मैं यहाँ पे एक प्लगइन यूज़ किया हूँ मैं इसमें, जो पॉलीगन करके होगा, जो मैं थोड़ा सा उस पर दिखाऊंगा कुछ ट्रीज़ वगैरह जो आपका एक्सटीरियर की ट्री के हिसाब से है, लेकिन मैं इंटीरियर में कुछ यहाँ पे लगाया है। जैसे आप देख सकते हो बॉट पॉलीगोनी करके एक प्लगइन्स आता है, उसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ से मैं कुछ प्लांट्स या ग्रासेस यूज़ करूँगा जो अंडर वाटर के लिए मैं थोड़ा सा यूज़ कर सकता हूँ। ओके, तो और ओके करके मैं देखता हूँ यहाँ पे एक हमारा क्रिएट होता है, जूम करके और हम जाते हैं इसको तो देखते हैं वह बहुत ही स्मॉल एरिया में ये दिखा रहा है, क्योंकि हमने बहुत लार्ज इसको मैंने स्केल करके रखा है। ट्वेल्व टाइम मैंने स्केल किया है इसको, लाइंस को उसके हिसाब से छोटा हो रहा था। अब दिस सेलेक्टेड, इस पर आप करो स्नैप टू ग्रिड, तो आप देखोगे बिल्कुल ग्रिड पे सामने एकदम लाइक जो आपका लेंस है उसके ऊपर शिफ्ट हो जाता है, बिल्कुल प्लेस हो जाता है। आप तो इस तरीके से मैं इसको प्लेस करते जा रहा हूँ सिंपल, और इसको कंट्रोल डी करके शिफ्ट डी प्रेस करके डुप्लीकेट करते जा रहे हैं और इसको एडजस्ट कर रहा है। और एडजस्ट करने के बाद आपको स्नैप टू ग्राउंड करते जाना है। तो आप देखोगे कि उसी प्लगइन्स में आपको एक ऑप्शन होता है जो आपको डायनेमिकली ये सरफेस के ऊपर उसके वेरिएशन ऑफसेट के हिसाब से इसको प्लेस कर देगा। तो इस प्रकार से मैं ये सारे ग्रासेस का थोड़ा सा ये फिल लाने के लिए मैंने थोड़ा सा यूज़ किया है। वैसे और भी बहुत ज़्यादा डिटेल आप इसमें दे सकते हो आप अपने सोच के हिसाब से, बट मेरा पर्पस था कि एक सीन को हम कैसे Lighting करेंगे इसके अंडर वाटर का, वो हमारा पर्पस है इस वीडियो को बनाने में। तो इस प्रकार से मैंने बहुत सारा ये सेटिंग कर लिया और मैं कुछ यहाँ पे आ, कुछ ट्री भी लूँगा। तो मैं स्पॉन एसेट्स में जाके फिर से वाइन और या वाइन नहीं, यहाँ पे मैं लूँगा वीड वगैरह। और वीड में मैं देखता हूँ कि यहाँ पे है हमारा कुछ ट्रीज़, तो स्प्रिंग समर करके है, इसको मैं एक छोटा सा एक प्लांट्स होगा, इस प्लांट्स को भी मैं यहाँ पे प्लेस करता हूँ। तो सेम वे में जैसे मैंने ग्रासेस के लिए किया है उसी वे में आप यहाँ पे इसे भी कर लो। जैसा आप देख रहे हो स्नैप टू ग्राउंड, देन और भी हम मल्टीपल कॉपी करेंगे या अलग अलग वेराइटी, दो तीन वेराइटी लेकर के आप कर सकते हो इसमें। तो फिर हमने क्रिएट किया। वैसे आप इसके जगह पे आप अदर जो प्लगइन्स जो इनबिल्ट आता है इसका सैम्पलिंग ट्री, वो आप यूज़ कर सकते हो इसके अंदर। उसमें थोड़ा सा आप वेरिएशन करोगे, थोड़ा सा टाइम टेकिंग होगा अगर आपके पास प्लगइन नहीं है तो उसका सॉल्यूशन नहीं है, बट आप इस सीन को कर सकते हो। तो मैं बाकी ऐसे बाकी वेराइटी को मैं इधर उधर प्लेस करने के लिए उसका शिफ्ट डी प्रेस करके एक एक को सेलेक्ट करके देन ग्रुप को सेलेक्ट करके शिफ्ट डी प्रेस किया, देन प्लेस करना शुरू किया। और इसको भी मैं थोड़ा सा स्पीड वीडियो में आपको प्लेस करके दिखाता हूँ एज यूजुअल, जैसे मैंने ग्रास के लिए किया था सेम मैंने यहाँ भी किया। ओके, तो ये आपका स्नैप टू ग्राउंड करने से आपका पूरा ग्राउंड लेवल पे ऑफसेट हो जाएगा इसको। तो ऐसा बस आप एक सीन देख लो, आप अच्छे से बारीकी से इसको आप एडजस्टमेंट कर लो जो आपको लगता है।
उसके बाद यहाँ पे सीन का मेन जो अभी हमारा जो आइटम होगा, मैं जाता हूँ यहाँ पे Shader एडिटर में, देन यहाँ पे वर्ल्ड मोड पे जाता हूँ और मैं देखता हूँ कि यहाँ पे बैकग्राउंड एक लगा हुआ नोट्स मिलेंगे वर्ल्ड नोट्स में। और आप यहाँ पे एक क्रिएट करोगे, आप प्रेस करो से यहाँ पे ले लो आप प्रिंसिपल वॉल्यूम करके एक प्रिंसिपल वॉल्यूम लेंगे और इस प्रिंसिपल वॉल्यूम को जैसे आप अप्लाई करोगे यहाँ पे और Lighting मोड को टर्न ऑन कर दो तो रेंडर मोड को, और ईवी मोड पे आपको रहना पड़ेगा। आप वॉल्यूम इसका वॉल्यूम के साथ जोड़ देते हैं तो आप देखोगे कि बिल्कुल डीप यहाँ पे वॉल्यूम क्रिएट हो जाता है, जो आपको कुछ दिख नहीं रहा है। वैसे मैंने कोई लाइट भी नहीं लगाया, तो जस्ट मैं एक लाइट क्रिएट कर देता हूँ, एक सनलाइट। तो आप देखोगे कि सीन के अंदर एक लाइट भी प्रोवाइड होता है, लेकिन बिल्कुल ही वॉल्यूमेट्रिक वे में जा रहा है। यहाँ पे वॉल्यूमेट्रिक आप डेंसिटी को कम करो, आपको जैसे सीन के हिसाब से आप वेरिएशन कर सकते हो। वैल्यू मैं यहाँ पे फिक्स नहीं बोलूँगा, तो आप, आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करने की बात हो जाती है। और कलर वगैरह मैं बैकग्राउंड का चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे देखोगे कलर को प्रिंसिपल वॉल्यूम के अंदर। और मैं एक और यहाँ पे देखता हूँ कि इसका एनोस्ट्रॉपी को पॉइंट फाइव रखते हैं ताकि इसमें थोड़ा सा वे जो लाइट का जो रेज होंगे जो प्रॉपर बिल्डअप होगा। यहाँ से फिर एक लेता हूँ वॉल्यूम एब्जॉर्बर एब्सॉर्प्शन, वॉल्यूम एब्सॉर्प्शन एक लेके नोट्स को हम यहाँ पे फिर से मिक्स Shader लेंगे और मिक्स Shader के साथ मैं इन दोनों को कनेक्ट करूँगा। तो मिक्स Shader लेने के लिए आप एफ थ्री प्रेस करके भी आप यहाँ पे Shader एडिटर में आप सर्च कर सकते हो। और shader one, shader two, shader one में मैंने प्रिंसिपल वॉल्यूम को रखा और वॉल्यूम एब्जॉर्प्शन को Shader टू में, और इसका पॉइंट फाइव डेंसिटी रखा। तो आप देखोगे कि इन्वायरमेंट में प्लस इसका फैक्टर को आप चेंज करने से आपको बैकग्राउंड का इन दोनों का मिक्सअप अपने हिसाब से कर लो कि दोनों कलर को आप कैसे मिक्स करोगे। और अगर आप बैकग्राउंड में भी कोई इमेज लगाना चाहते हो, वैसे अंडर वाटर में है तो आपको इमेज दिखेगा नहीं वॉल्यूमेट्रिक वे में, लेकिन अगर आप एक इन्वायरमेंट कुछ एच डी आई लगाना चाहते हो जस्ट इमेज बेस्ड लाइट के लिए, तो आप यहाँ पे एक टेक्सचर, इमेज टेक्सचर लो। इमेज टेक्सचर लेने के बाद ये सरफेस के साथ डायरेक्ट कनेक्ट हो जाता है बैकग्राउंड की जगह। और यहाँ पे ले, हम लेते हैं एक बैकग्राउंड को भी कनेक्ट कर देते हैं और बीच में बैकग्राउंड ऐसा कुछ आप रखो। देन आप देखो कि बैकग्राउंड का जो इमेज लगाते हैं, हमारे पास एक एच डी आर आई फाइल है जो मैं लगाता हूँ स्काई डोम। स्काई डोम को इसमें प्लग कर लेते हैं, ओनली स्काई डोम मिलेगा यहाँ पे। और इसे फिर वॉल्यूम वॉल्यूम के साथ अगेन रिकनेक्ट करके देखो और इसे लगाओ कंट्रोल शिफ्ट टी अगर आपके पास नोड रैंगलर है इंस्टॉल्ड तो, अगर नहीं है तो आप इसको देखोगे फ्री में आप इनेबल कर लो। Then control shift T press करके इसका हमने टेक्सचर कोऑर्डिनेट एंड मैपिंग को कनेक्ट कर लिया और फिर से कनेक्ट कर दिया वॉल्यूम के साथ। तो आपका ये अब जैसे वॉल्यूम को आप जितना डेंसिटी कम रखोगे, ज़्यादा रखोगे तो बैकग्राउंड का भी थोड़ा सा कलर आपका फील आएगा बैकग्राउंड में। तो ऐसा आप रखो, ऐसे बैकग्राउंड इमेज नहीं भी लगाते हो तो भी आप इसको टेस्ट कर सकते हो। यहाँ से जो हमने लाइट लिया था सनलाइट को सेलेक्ट करके और इसका बैकग्राउंड का थोड़ा सा कलर मैं चेंज करता हूँ प्रिंसिपल वॉल्यूम का और वॉल्यूम एब्सॉर्प्शन का बैकग्राउंड का। तो आप देखोगे थोड़ा सा लाइट में थोड़ा सा आपका ब्राइटनेस आएगा बैकग्राउंड में और डेंसिटी को कम ज़्यादा आप यहाँ से कर सकते हो इसके अकॉर्डिंगली। आपको देखो कितना अफोर्ड करोगे, चूँकि अंडरवाटर का है तो हम थोड़ा सा डेंसिटी ज़्यादा ही रखना चाहेंगे ताकि विजुअलिटी हमें ज़्यादा नहीं मिले। यहाँ पे तो नियर बाई लाइट का ही विजुअलिटी आपको मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हो आप। ओके, तो जैसे कैमरे के हिसाब से यहाँ पे देखोगे एम्बिएंट ऑक्लूजन देन ब्लूम हमने यहाँ पे EeveeRender मोड पे जाके टर्न ऑन कर रखा है, देन एक बेसिक सेटिंग पे। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि हम एक लाइट लगा करके और भी हम इसमें एक्सपेरिमेंटल कर सकते हैं कि लाइट्स का मैक्सिमम रेंज मिलना चाहिए। तो एक क्यूब लोगे और एक वॉल्यूमेट्रिक इन्वायरमेंट बना लो इतना अंडरवाटर के बाद। ये तो वर्ल्ड का किया था, मैं इस एरिया को मैं एक वॉल्यूम अगेन प्रोवाइड करता हूँ। तो हमने एक बॉक्स को लिया, स्केल करके इसके नियर बाय मैंने इसको सेट कर लिया इसके अंडर। देन लाइट्स है हमारे पास। इस लाइट को हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं यहाँ पे थोड़ा देर के लिए स्पॉट लाइट। तो आप देखोगे स्पॉट लाइट में क्या होता है, एक्चुअली स्पॉट लाइट में आपको एक खास स्पॉट फोकस करेगा एरिया को। तो इसमें हम मैक्सिमम रेज का ये बना सकते हैं क्वालिटी, और भी ज़्यादा रेज क्वालिटी के लिए मैक्सिमम यहाँ पे हम ले सकते हैं। तो चलो यहाँ पे एक क्लाउड नाम दे देते हैं, वैसे अभी क्लाउड नहीं होना चाहिए, वॉल्यूम होना चाहिए, बट चलो क्लाउड नाम रखा है। और जो लाइट के बाद हम इसके एक Material मोड पे जाके ऑब्जेक्ट मोड पे इसका एक देखेंगे Material क्रिएट करेंगे, लेकिन यहाँ भी हमें वही प्रिंसिपल वॉल्यूम एक लेना पड़ेगा इसके लिए भी। तो हमने एक प्रिंसिपल वॉल्यूम लिया, फिर एक वॉल्यूम ऑब्जर्वेशंस भी यहाँ पे भी हमें लेना पड़ेगा, सेम जो नोड लिया था वर्ल्ड के लिए। हम दोनों नोड को लेने के बाद यहाँ पे control shift right click drag करोगे तो आपको मिक्स Shader भी कनेक्ट हो जाएगा, जैसे आप देख सकते हो, या आप मैनुअली इसको दोनों को कनेक्ट कर लो मिक्स Shader के साथ। उसके बाद आप देखोगे इसका एक अपना ही वॉल्यूम बनता है, इसका भी हम डेंसिटी को कम करते हैं, बट कोई खास डिफरेंस नहीं हो रहा है यहाँ पे। आप देखोगे तो दोनों का डेंसिटी कम करेंगे, आप थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लो, जो सिर्फ उतना एरिया में हमें वॉल्यूम होना चाहिए जितना पे हम कैमरा को फ्लाई आउट करेंगे। ओके, और प्रॉपर सेटिंग करने के बाद और यहाँ पे हम देखेंगे थोड़ा सा कि इसका जो डेंसिटी है और इसका अनिस्ट्रॉपी वैल्यू को पॉइंट फाइव, देन इसका डेंसिटी को भी कंट्रोल करते हैं। तो आप देखोगे सेम यहाँ पे भी एक वॉल्यूम खास एरिया के लिए क्रिएट होता है ऐसे भी। तो ये आप क्रिएट कर लो दोनों को, और देन इसको भी पॉइंट फाइव डेंसिटी करते हैं वॉल्यूम एब्सॉर्प्शन का। देन हर एक लाइट में हम देखते हैं पावर को इम्प्रूव करते जाते हैं। तो अगर फाइव मेगावाट टेन मेगावाट अगर मैं वहाँ पे वैल्यू बढ़ाते जाता हूँ तो वैल्यू आप जितना जितना जीरो बढ़ाते जाओगे उसके हिसाब से इसका मेगावाट में चला जाता है। तो आप देखोगे अब ये जहाँ पे लाइट बहुत ज़्यादा हार्ड हार्डली लाइट हो रही है वहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, अभी एम बी अगर लिखते हो तो नहीं होगा, आपको वैल्यू बढ़ाते जाना होगा यहाँ पे। तो मेगावाट है ना, तो ये आप जितना वैल्यू आप बढ़ाते जाते हो, एक गीगावाट हो गया, मेगावाट हो गया, तो समथिंग ऐसा आप वैल्यू को बहुत सीन के हिसाब से आपको चेंज करना पड़ेगा। तो आप देखोगे कैमरा जब नियर जाता है उसका वन मेगावाट वैल्यू के ऊपर, तो थोड़ा सा आपका वॉल्यूम वहाँ पे क्रिएट हो रहा है लाइट का एक, और इसी को हम बहुत सारा डुप्लीकेट कर लेंगे और जिससे हमें एक वेराइटी ऑफ यहाँ पे रेज दिखना शुरू हो जाएगा। और कैमरा इसमें फ्लाई आउट होने वाला है, तो आप ऐसे मल्टीपल स्लाइड सेलेक्ट करके आप सेटिंग कर लो और ऐसा कुछ हो जाता है। तो ये सेटिंग में थोड़ा सा टाइम कंजम्पशन है, आप अच्छे से आपको करना पड़ेगा, लेकिन जो मेन नोड का बताया मैंने आपको Shaders में, वो इंपॉर्टेंट है जो आप लगाओगे। और अपने हिसाब से सीन का आप कितना बड़ा स्केल साइज रखे हो वो भी एक इंपॉर्टेंट होता है, आप उसके हिसाब से वैल्यू का वेरिएशन होगा। तो इसलिए मैंने कोई फिक्स वैल्यू नहीं रखा है यहाँ पे, हम वैल्यू को चेंज करते हैं हमेशा। दो मेगावाट में दो मेगावाट वैल्यू अगर मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, ओके, तो वैसे आप यहाँ पे देखोगे लाइट इंटेंस होते जा रहा है उतना वॉल्यूम के बाद जब आप कैमरा उसके नियर बाय जाता है। इस प्रकार से आप इसे एक बार देखोगे, यहाँ से एक मिलता है कैमरा, और कैमरा हम रिग कैमरा लेते हैं, ऐड कैमरा रिग, और यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट कंट्रोल ये यहाँ पे शिफ्ट ए प्रेस करके यहाँ से कैमरा में देखो डॉली कैमरा हमने लिया। ये कैमरा पहले से रिग्ड रहता है जो आपको आसान, मैं इसके ऊपर भी वीडियो पहले बेसिक बना चुका हूँ, पुराने वीडियो में आप देख सकते हो। और ये कैमरा को हम थोड़ा सा एनिमेशन करना चाहेंगे तो कैमरे का जो टारगेट है, टारगेट को एक जगह पे फिक्स कर लिया पहले पॉज मोड में, ओके। देन कैमरा का ये सोर्स है, सोर्स को हम पकड़ के एनिमेट करेंगे। तो देख लेते हैं यहाँ पे कैमरा व्यू में बाय प्रेसिंग ज़ीरो, नम पैड का जीरो प्रेस करोगे तो कैमरा लगाने के बाद कैमरा आपका व्यू में आ जाते हैं। और उसके प्रॉपर्टी सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले हमें पोज मोड से ऑब्जेक्ट मोड में जाना पड़ेगा। कैमरा सेलेक्टेड, इसके मेन प्रॉपर्टी में जाएंगे। इसके जो कैमरा का जो साइज है सेंसर फिट मैं सेवेंटी एम एम का लिया, तो थोड़ा सा सीन, थोड़ा सा आपको वाइड रेंज सीन मिलेंगे यहाँ पे आप देख सकते हो। और अब इसके एनिमेशन करना है तो बहुत सिंपल है, कैमरा का जो टारगेट से हम इसके एनिमेट करने वाले हैं। और एक फाइनल एक इमेज यहाँ पे सेव कर लो फाइल को, और यहाँ से हम लेते हैं एक प्रॉपर फाइल सेव करने के बाद। अभी कैमरा को फिर से जाते हैं पोज मोड में, कैमरा का जस्ट टारगेट को पकड़ो, देन टारगेट को सोर्स को 400 फ्रेम 600 फ्रेम जितना आपको लेना है एनिमेशन के लिए उतना आप ले सकते हो। और फिलहाल मैं यहाँ पे एक फ्रेम पे जा कर के खास एक फ्रेम पे यहाँ पे आई प्रेस करेंगे, आई प्रेस करके इसका सिर्फ लोकेशन को की करेंगे और फिर से लास्ट सीन पे जाएंगे। तो लास्ट सीन में जाएंगे, हम चाहते हैं कि कैमरा इसके नियर बाई चारों तरफ से घूमते हुए टारगेट को ही रखे और यहाँ पे ऐसा होना चाहिए सीन। तो हम लास्ट फर्स्ट फ्रेम पे जो हमने लगाया था 400 फ्रेम पे या 500 ले लो, बस ये बता रहा हूँ कैसे ऑपरेट किया जाएगा। और यहाँ पे आप इसका इंडिंग फर्स्ट फ्रेम और इंडिंग फ्रेम में लोकेशन को फिर से हम अवेलेबिलिटी को ऑन कर लेते हैं ताकि हमारा ये लोकेशन फिर से दोनों में वेरिएशन हो जाएगा। और इन बिटवीन फ्रेम में करीब करीब जाके इसका एक लोकेशन को फिर से ये कर दो। तो आप देखोगे एनिमेशन थोड़ा सा राउंडेड ऐसा कुछ फ्लाई आउट कैमरा मिलेगा। बाकी आपकी मर्जी, आपको कैसे सीन क्रिएट करना है आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस प्रकार से मैंने ये सीन रेडी किया, लेकिन जो हमने प्रोजेक्ट के लिए जो सीन बनाया था यही प्रोसेस थे। वो सीन को मैं ओपन करके दिखाता हूँ जो अभी देख रहे हो सीन में। और इसका फाइनल जो शॉर्ट रेंडर लाइटिंग का जो हमने मेंटेन किया है इसमें, तो आप देखोगे ऐसा कुछ दिख रहा है। तो आप भी इसको बनाने की कोशिश करो। कुछ जस्ट नेक्स्ट पार्ट जो आएगा उसमें मैं दिखाऊंगा कि इसमें जो एक कैरेक्टर व्हेल का आ रहा है वो कैसे इसमें एनिमेट किया मैंने, जो हमने रिग किया था, जो ऑटोमेटिक स्विमिंग हो रही है इसकी, और ऐसा कुछ सीन आप क्रिएट कर सकते हो। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसको एनिमेशन कैसे सीन के अंदर इंटीग्रेट करेंगे। और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।